जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Top 50 Study YouTube चैनल के माध्यम से आज हम चर्चा करने वाले हैं पर्यावरण के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों से। एक एक प्रश्न आपके लिए बहुत उपयोगी है, इसलिए आपको बिल्कुल अभी याद करते जाना है, प्रश्नों को कमेंट में उत्तर देने का प्रयास करना है और साथ में देखना है कि आप पे टॉप एट थर्टी प्रश्न है, इसमें से कितने प्रश्नों के आप पर सही उत्तर बनते हैं, ये भी आज यहीं पर देखना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, कमेंट बॉक्स खोल लें। आबू पर्वत खंड निर्मित है, किससे निर्मित है आपको बताना है। हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, हमारे बताने से पहले आप उत्तर देते हैं, बहुत बढ़िया। ग्रेनाइट से निर्मित है, क्योंकि जो हमारे रेगुलर पढ़ने वाले हैं, जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल Top 50 Study को subscribe किया है, वो डेली ऐसे अभ्यास लगा रहे हैं। यदि आप अभी तक ना जुड़े हो, नए हो, तो चैनल को subscribe कर लें। पीडीएफ नोट्स के लिए गूगल प्ले स्टोर से हमारा ऐप download कर लें और क्लास की लिंक आपको मिलती रहे, इसलिए टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएं और भी नोट्स आपको वहां पर मिलते रहेंगे। ठीक है, तो आपको तीनों जगह जुड़ना है और अपनी तैयारी को बड़ा मजबूत करना है। हॉटस्पॉट की अवधारणा का प्रतिपादन सबसे पहले 1981 में किसने किया था? वेरी वेरी आईएमपी प्रश्न है, कई बार पूछा गया है कि हॉटस्पॉट की अवधारणा का प्रतिपादन 1981 में हुआ था, एक तो यही है, लेकिन किसने किया था उन महानुभावों का आपको नाम बताना है, कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए। तो वह किया था नॉर्मन मायर्स ने। किसने किया था? नॉर्मन मायर्स ने। अगला देखते हैं, राजस्थान में मीराबाई अखिल भारतवर्षीय आयुर्वेद संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? दोस्तों वीडियो को लाइक भी कर लें तुरंत, आगे की पढ़ाई हम कर रहे हैं, वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। लाइव देख रहे हो तो लाइव चैट में उत्तर दें, और आप बाद में देख पा रहे हो, लाइव क्लास में ना जुड़ पाए हो, डेली क्लास रहती है, तो कोशिश ये करें लाइव जुड़ें, subscribe करके बेल आइकन दबा करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेंगे तो आपको इसकी जानकारी भी मिलती रहेगी, क्लास का नोटिफिकेशन। तो राजस्थान में मीराबाई अखिल भारतवर्षीय आयुर्वेद संस्थान कहाँ पर है? यह आपको बता दें जोधपुर में। कहाँ पर है? जोधपुर में है। और इसके बारे में थोड़ी एक और चीज़ आपको बता दें कि यह कॉलेज कब हुआ था, इसका सन पूछ ले तो 17 सितंबर 2017 से प्रारंभ है। ठीक है, तो सॉरी 2012 से प्रारंभ है, 17 सितंबर है और 2012 है। निम्न में से किस जिले को सत्येन मैत्रेय पुरस्कार दो बार दिया जा चुका है? यहाँ पर चार जिले दिए जा रहे हैं राजस्थान के, और कौन से जिले को सत्येन मैत्रेय पुरस्कार दो बार दिया गया है, जल्दी से बता दीजिए। तो आपको बता दें यह पुरस्कार दो बार दिया गया है तो किसको दिया गया है? वह दिया गया है उदयपुर को। थोड़ी सी इसकी व्याख्या पढ़ लें, महत्वपूर्ण है कि वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे संपूर्ण साक्षरता अभियान एवं 2008 के सतत शिक्षा कार्यक्रम के लिए उदयपुर के अतिरिक्त चित्तौड़गढ़ को भी उन्नीस सौ अंठानवे दो हज़ार सात में सत्येन मैत्रेय पुरस्कार दिया गया। तो दो लोगों को, दो मतलब जिलों को मिला, एक चित्तौड़गढ़ को, एक उदयपुर को। ठीक है, लेकिन अभी जो दिया गया वो किसको दिया गया है 2008 में लास्ट उदयपुर को। दूसरा, उदयफास नामक उत्पाद का विपणन किसके द्वारा किया जाता है? जल्दी से बता दीजिए। उदयफास तो इसको किया जाता है राजस्थान राज्य खनिज निगम द्वारा, ठीक है, राजस्थान राज्य खनिज निगम द्वारा किया जाता है। उदयफास है क्या? कई बार पूछा गया प्रश्न है। उदयफास क्या है? जल्दी से बता दें। उदयफास, हाँ तो ये बता दें ये क्या है उदयफास? राख फास्फेट की घटिया श्रेणी जो खेती में सीधे उर्वरक का काम करती है, यही क्या है उदयफास। पान, रेस्टा एवं क्यार किसके प्रकार हैं? किस चीज के प्रकार हैं पान, रेस्टा, क्यार? जल्दी से बता दीजिए। तो आपको बता दें कि पान, रेस्टा और क्यार साबर झील में बनने वाले नमक के, ठीक है ना, साबर झील में बनने वाले नमक के प्रकार हैं ये। साबर झील किस पानी की सबसे बड़ी झील मानी जाती है? खारे के मीठे, ये कमेंट में आप बताना, खारे पानी की सबसे बड़ी झील है कि मीठे पानी की? थोड़ी सी बुद्धि लगाएंगे तो अपने आप बन जाएगा, बाकी आपने पढ़ा होगा तो परफेक्ट बता ही दीजिए। विकास के लिए फैशन संबंधित है, विकास के लिए फैशन संबंधित है, तो आपको बता दें कि वह हो जाएगा, तीन में से ही ऑप्शन है, जल्दी से चुन लीजिए। तो वह है खादी और कोटा डोरिया को लोकप्रिय बनाना, ठीक है ना, खादी होना चाहिए। हाँ, खाद्य लिख गया उत्तर में, उसको गलत ले लें, खादी कर लेना। राजसमंद सिंदेसर खुर्द किस काम पर किसकी खान है? ठीक है, राजसमंद जल्दी कई बार पूछी गई है, तो ये है सीसा और जस्ता की। इसको एक बार और चीज बता देंगे, सीसा जस्ता यह भूमिगत खान 2006 में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड द्वारा प्रारंभ की गई। यह विश्व स्तरीय सुविधाओं से युक्त है, याद रखना। राजपुरा दरीबा खान कब प्रारंभ की गई? राजपुरा दरीबा खान ये प्रारंभ की गई थी उन्नीस सौ तिरासी में। कब की गई? उन्नीस सौ तिरासी। ताम्र अयस्क का उत्पादन देश ने सर्वा देश में सर्वाधिक कहाँ होता है? ताम्र अयस्क, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है ताम्र अयस्क का मध्य प्रदेश में। फर्स्ट नंबर पे मध्य प्रदेश, सेकंड पर राजस्थान आता है इसमें। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की चार इकाइयों के संबंध में असंगत युग्म कौन सा है? जल्दी से बता दें तो वह है, हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, Indian copper complex Raipur Chhattisgarh. ठीक है दोस्तों, subscribe तो कर ही लेना हमारे YouTube channel top fifty study को, search करना यूट्यूब पर और क्रम से आपको बहुत सारे ऐसे पर्यावरण के बहुत अच्छे अच्छे video top fifty study YouTube channel पर मिलेंगे, तो वहाँ से जा कर के भी आप देख सकते हैं।
अलवर का सैनी पुरी स्थान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? अलवर का जो सैनीपुरी स्थान है वह किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो आपको बता दें वह किसके लिए प्रसिद्ध वह है बेराइटस। किसके लिए प्रसिद्ध है? बेराइटस के लिए प्रसिद्ध है। प्रीतमपुरी है, क्या है प्रीतमपुरी? तो आपको बता दें ये एक प्रकार की के क्या है, एक झील का नाम है प्रीतमपुरी, ठीक है ना। सीकर में है जो वही झील है ये प्रीतमपुरी, कावंट सीकर में स्थित है, ठीक है। राजस्थान में किस जिले में देश का पहला कार्बन एग्रीगेशन सेंटर खोला गया था? बता दीजिए राजस्थान में कब कहाँ खोला गया देश का पहला कार्बन? तो खोला गया था पाली में। राजीव गांधी ऊर्जा दिवस कब मनाया जाता है? राजीव गांधी अक्षय ऊर्जा दिवस, तो राजीव गांधी अक्षय ऊर्जा दिवस जो मनाया जाता है वह कब मनाया जाता है? वह है 20 अगस्त। बहुत सारे वीडियो हमारे YouTube channel top 50 study पर upload हो चुके हैं, जिसकी आप सर्च करके प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं। राज्य को सर्वाधिक जल विद्युत परियोजना से प्राप्त होती है, क्या होती है? तो वह है ब्यास परियोजना से राजस्थान में सबसे ज़्यादा जल विद्युत से प्राप्त होती है। विश्व की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना कहाँ पर स्थापित की जाएगी? दोस्तों एक और बात मैं आपको बताना, हर सब्जेक्ट की आपको यदि तैयारी करनी हो क्रम से, ठीक है ना, तो आपके लिए कुछ नहीं करना है, आपको हमारे चैनल को सर्च करना है यूट्यूब पर और उसके बाद प्लेलिस्ट में जाना है। अलग अलग प्लेलिस्ट हैं, संस्कृत की अलग है, हिंदी की अलग है, पर्यावरण की अलग है, बाल विकास की अलग है, सारे सब्जेक्ट की आपको प्लेलिस्ट हमारे उस चैनल पर मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी जा कर के तैयारी कर सकते हैं। तो ये इसका उत्तर बिल्कुल आप सही पहचान रहे हैं कि विश्व की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना साभर जयपुर में स्थित है, ठीक है ना। इसके बाद है अगला, राजस्थान सहकारिता समन समिति विधेयक सर्वप्रथम कब पारित हुआ? तो हुआ था सन 1955 में। मैं कम समय देता हूँ उत्तर देखने के लिए, क्योंकि परफेक्ट आपको याद करना है, कम समय ज़्यादा प्रश्न होने चाहिए, ठीक है ना। रेटमैन क्या है? रेटमैन क्या है जल्दी से बता दीजिए। रेटमैन, हाँ फुल फॉर्म ही बताना है बिल्कुल। हाँ तो क्या हो जाएगा? Rajasthan institute of tourism and travel management, इसको क्या कहते हैं? रेटमैन। महात्मा गांधी राज्य सड़क योजना में किसकी सहायता ली गई है? महात्मा गांधी राज्य सड़क योजना में किसकी सहायता ली गई है?
तो आपको बता दें कि यहाँ पर विश्व बैंक की ली गई और नाबार्ड की ली गई, इन दोनों की ली गई है। ठीक है, उत्तर देखते हैं। हाँ, दो और तीन दोनों की, तो इन दोनों की ली गई है। यह योजना वर्ष 2012-13 में प्रारंभ की गई थी। लोरीकेट पक्षी किस अभ्यारण्य में पाया जाता है? महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया है। लोरीकेट पक्षी आपको बता दें कि यह जो पाया, पाया जाता है सीता माता अभ्यारण्य में। दोस्तों वीडियो को तुरंत लाइक कर लें। अरावली पर्वत श्रेणी में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित नहीं है? ठीक है ना, चार ऑप्शन दिए हैं तो कौन सा नहीं है अरावली, हाँ अरावली पर्वत श्रेणी में। तो आपको बता दें कि जो हाँ रणथंभौर अभ्यारण्य है ये अरावली में नहीं आता है, ठीक है ना, बाकी तीन यहाँ पर हो जाएंगे। वीर बिथिका कहाँ है? वीर बिथिका बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, यह है मंडोर उद्यान है वीर बिथिका। माथल्स में जनसंख्या सिद्धांत के अनुसार जनसंख्या में वृद्धि होती है। माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत के अनुसार जनसंख्या में वृद्धि, जल्दी बता दीजिए किस क्रम में होती है? बिल्कुल दो में से ही उत्तर है, हाँ ज्यामितीय क्रम में। किस क्रम में होती है? ज्यामितीय क्रम में। इसके बाद निम्न में से किस राज्य में टिन अयस्क का प्रमुख भंडार है? टिन अयस्क का प्रमुख भंडार किस राज्य में है? तो आपको बता दें कि वह छत्तीसगढ़ राज्य में। आगे छांगला दर्रा किस राज्य में स्थित है? छांगला दर्रा जल्दी से बता दीजिए दोस्तों, छांगला दर्रा कहाँ पर है? तो ये छांगला दर्रा है जम्मू एंड कश्मीर में, जम्मू और कश्मीर में, ठीक है। दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर तो करना है। निम्न में से किसका अक्षांश 66.5 उत्तर है? जल्दी बता दें किसका है। छियासठ पॉइंट पाँच तो आर्कटिक वृत्त का है। किसका है? आर्कटिक वृत्त का। विस्तार दिया है, आप यहाँ से पढ़ भी सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि यूट्यूब पर आपको सर्च करना है और चैनल पर जाकर के सारे सब्जेक्ट के वीडियो देख लेना है। हमारा दूसरा चैनल है, वहाँ पर स्पेशली जो टेट एग्जाम होते हैं उसकी तैयारी कराई जाती है। पॉइंट कालीमार कहाँ है? पॉइंट कालीमार तो ये कहाँ पर है? तो आपको बता दें कि पॉइंट कालीमार जो है वह है तमिलनाडु में। कहाँ पर है? तमिलनाडु में। दोस्तों आगे के प्रश्नों पर हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। उससे पहले जैसा कि मैंने आपको बताया डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ें, गूगल प्ले स्टोर और टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा। और अगले वीडियो में पुनः मुलाकात करेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। जय हिंद।